आएए देखते हैं इंवेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी पिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब lowest point पे market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए nifty के मुकाबले तीन जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले चार हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share nifty से better है या नहीं यानि की पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1-1-2014 को एक लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किए 6 साल बाद 1-1-1-1-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुँ एक लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपए नifty 50 shares में इन्वेस्ट किए 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमन की वेल्यू है शेर में अप्रिसियेशन ज्यादा हुआ है इसलिए 1st पॉइंट शेर ने जीत लिया है पॉइंट में निफ्टी आर गया है ओवरवल निफ्टी जीता चार्ट में देखते है एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले 7 सालों में चले है वैसे ही अगर अगले 7 सालों तक चले तो उनकी वेलिव कहां पहुचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेलिव हो गई होती एवडी के 8% के मुकाबले ये निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया तैंक यू